बदायू में दो मासूम बच्चों की हत्या का सच क्या है ये अभी तक किसी को पता नहीं चल सका है और हत्या की गुत्थी और भी ज्यादा उलज गई है इसे उलजाने का काम खुद SSP के बयान ने किया है इस पूरे मामले को लेकर अपडेट क्या है यही मैं आपको इस वीड को आप अंत तक जरूर देखेगा और अगर अभी तक आपने न्यूज जेट इन इंडिया के यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर कर लें देखे बीथे मंगलवार को बदायू में दो मासूम बच्चों की निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई चाकूं से गोद कर उन्हें मौत के घाट उतार दिया गया इसके बाद पुलिस ने एक आरोपी जिसका नाम साजित था उसे उसे दिन एंकाउंटर में मार गिराया जबकि दूसरा आरोपी जो की साजित का ही भाई है जिसका नाम जवेद है उसे पुलिस ने बाद में बरेल पुलिस ने ये कहा कि साजिद के उपर उपरी हवाओं का साया था यानि कि वो मानसिक रूप से बीमार था और यही वज़त थी कि वो अक्सर अग्रेसिव हो जाय करता था और यह प्रेस कांफरेंस इसके बाद खत्म हो गई लेकिन जो मूल सवाल था जिसका जवाब परिवार भी जानना चाहता है जिसका जवाब हम भी जानना चाहते हैं उस सवाल का जवाब नहीं मिल पाया ऐसा लगा कि मानो प्रेस कांफरेंस करके घटना का खुलासा करके बस खानपूर्ती कर दी गई हो लेकिन असल वज़े क्या थी इस मॉडर की दो मासूम बच्चों की निर्म का जिक्र किया पुलिस ने और ये बताया कि जो साजिद था वो बच्चपन से ही उस दरगाह पर जाये करता था जिसकी बहुत मान्याता थी और वहां पर उसका इलाज चल रहा था कई सालों से उसका इलाज चल रहा था क्योंकि वह मानसिक रूप से बीमार था और यही बज श्वभाव का था और अगर वो इतना ही अगरिसिफ था तो इतने समय से वहाँ पर वो सलून कैसे चला रहा था, ग्रहकों से वो मिलता था, बाचीट करता था, वहाँ बहत श्यांत स्वभाव का नजर आता था, दोनों भाई मा पर काम किया करते थे और कभी किसी की कोई नोक और यही जो सबसे बड़ा सवाल है कि आखर उस दिन ऐसा क्या हुआ कि उसने उन दो बच्चों की हत्या कर दी ना कोई लड़ाई ना कोई जगडा दो मासुम बच्चों का आखर कुसूर किया था कि उन्हें इस तरीके से मौत की घाट उतार दिया गया और यही सवाल अभी भ उसकी कोई लड़ाई नहीं हुई कोई नोग जोक नहीं हुई तो आखर अचानक से यह गुसाल प्रवर्ति की बात कहां से आई जबकि परिवार वालों कभी यही कहना है कि वो शांत स्वभाव का था कभी ऐसा कुछ हुआ नहीं और दूसरा बड़ा सवाल जिसका खुलासा पुलिस अभी तक नहीं कर पाई है जिसके बारे में जानकारी पुलिस नहीं दे पाई है क्योंकि वो सलून में काम करता था और उसने उन दोनों बच्चों की जो हत्या की वो भी चाकू से की चाकू से 23 बार वार किये गए पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में इस बात का खुला से आया ये भी बहुत बड़ा सवाल बना हुआ है और ये ऐसी अनसुलजी पहेली है जो समय के साथ और भी ये और भी पेचीदा होती जा रहे है सवाल का जवाब नहीं मिल पा रहा कि आखर मकसद क्या था जैसा कि मैंने आपको पहले की वीडियो में भी बताया है कि परिव हम तरीके से उनकी हत्या कर दी गई जबकि हमारी कोई पुरानी रंजिश नहीं थी हमारी तो अच्छी बातचीत थी क्योंकि उनका दुकान हमारी घर के ठीक सामने था अब क्या जावेद पुलिस की कस्टेडी में है जावेद के साथ जब पूश्टाच होगी तो क्या इन स कैसा लगा और इस पूरी घटना को लेकर आप क्या सोचते हैं कॉमेंट करके जरूर बताइएगा